ह로 सूरिय टूरीजम टिप्स फैमली आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करताँ कि साथ यो आप लोग सवी सवस्त हैं, कुछल मंगल हैं और अपनी फैमिली के साथ हैपी हैं और साथ यो ओमी क्रोन जैसे वेरियंट से आप लोग बचके रह रहे हैं और साथी साथ अपना आप अवेर कर रहे हैं लोगों को और अपनी हेल्थ के परती जागरू को रहे हैं साथ योग बात करेंगे आज हम हैंगरी के बारे में क्या हैंगरी सेनिगन कंट्री हैंगरी कैसे जाएंगरी कहां पड़ता हैंगरी की वीजा प्रोसेस क्या है salary क्या मिलती है, वहां की currency क्या है इन सब के बारे में मैं आपको detail से बताऊंगा वीडियो जो है साथियो शुरू से लेके last तक जरूर देखना ताकि आपको पूरी information मिल सके जो आप अपना कीमती time दे रहे उसका proper सदूपयोग आप लोग कर सके साथियो चैनल को जो है subscribe जरूर कर लेना free of cost है किसी प्रकार का कोई charge नहीं है bail icon जरूर दबाएं ताकि आपको ऐसे latest notification मिलते रहें साथियो बात करते हैं सबसे पहले की hangry सेनिगन country है की नहीं है साथियो मैं आपको बता दूँ hangry जो है सेनिगन country है बिल्कुल hangry जो है सेनिगन country है आप सेनिगन वीजा आपके पास है तो आप hangry भी travel कर सकते हो सेकिन साथियो जो है hangry है वो पढ़ता का है साथियो hangry जो है यूरोप के बिल्कुल center में पढ़ता है बिल्कुल मतलब बिल्कुल center के अंदर है और hangry एक landlocked country है landlocked का मतलब होता है साथियो चारों और से समुंदरी तलनाओ के धरती land means होता है धरती चारों और जितने भी hangry के border है वो सब से धरती से जुड़ेवे हैं by land जुड़ेवे हैं कहीं भी समुंदरी border नहीं है ! यि अब बात करते हैं हÍंगरी की capital के साथ हो बुदरपेश और यह साथ कंट्री यिस है अब बात करते हैं है यहीं आका सबसे बड़ा सहर है और सबसे ज़्यादा पोपलेशन वाला सहर भी यही है और साथियो आप लोगों ने बुदा पेस्ट का नाम जरूर सुना होगा हैंगरी का साथ आप लोगों ने ना सुना हो क्योंकि बहुत ही फेमस है हैंगरी जो है साथियो दुनिया के अगर यहां की टोटल पोपुलेशन के अगर बात करें तो इंडिया में बहुत कम बनते हैं अगर मैं इंडियन में बात करूं तो एक इंडियन रुपीज के अंदर चार रुपे 25 पैसे बनते हैं साथ यहां हैंगरी एक मातर सेनिकन कंट्री है जहां इंडियन पैसे की वेल्यू सबसे जादा है जहां एक इंडियन रुपीज जो है हैंगरी के अंदर वहां के चार रुपे 25 पैसे बनते हैं अगर हैंगरीन फ्रोंट के बात करूं तो एक इंडियन रुपीज इक्वल टू 4 4.25 जो बनता है तो आप देख सकते हो कि मतलब आप हजार रुपए हंगरी के अंदर ले जा रहे हो तो आपके लगबग 4,250 रुपए बन जाएंगे हंगरी की जो अगर लेंग्वेज की बात करें तो हंगरी यह वहां की लोकल जो है ओफिसियल लेंग्वेज है हंगरी को साथ मुझे हो हंगरी दुनिया में अगर बोले तो एक अधमात्र कंटरी भी बोल सकते हो है और भी बहुत सारी कंटरी है हेंनी के पास साथ यह ब आप तक लोगों ने जीते हैं अब बात करते हैं लेन tea है कि फीज़ा कि प्रोश तो साथ हेंगरी का जो विजिट वीजा है वो सेनिगन के ही अंदर आता है आपको सेम प्रोसेस जो अगर आप जर्मनी के लिए कर रहे हो इटली के लिए कर रहे हो पॉलेंड के लिए कर रहे हो तो सेम प्रोसेस जो है आपको हेंगरी के लिए करना पड़ेगा अब बात करते हैं कि वरक वीजा कैसे है और क्या सेलरी क्या मिलती है अब बात करते हैं कि हंगरी के अंदर सबसे ज़्यादा जोब सेक्टर वाले सेक्टर कौन से हैं जिसमें जोब मिलती हैं आपको बता दू साथियो नंबर वन जो है वहां बेंकिंग के अंदर जोब मिलती है सैकिन है आई टी इंफोर्मेशन टेकनलोजी थर्ड है हेल्थ केर फॉर्थ है साथियो ट्रेवल फिप्त है जो है कंस्ट्रक्शन एंजिक्स जो है एज्यूकेशन यह वहां की चैस सबसे ब इसको अगर कनवर्ट करें तो लगबग एक लाक जो है इंडियन रुपीज जो है अराम से यहां पर सैलरी आपको मिल जाती है बहुत ही इजी प्रोसेस जो है साथियो अगर आप लगबग 4.93 लाक को भी छोड़ो आप तो चार लाक भी कमारे हो तो लगबग इंडिया के 95. 25.000 रुपे बनते तो एक बहुत अच्छी सैलरी है बाकी अगर यहां पर नॉर्मली अगर कम से कम जिसको कुछ भी अता नहीं पता नहीं जाता नहीं उसकी भी सैलरी जो है दो लाक ही कारण में जार हैंगरियन फोरेंट मिलती है मतलब आप समझ सकते हो दो लाक भी मिल रही रहता है यह मैन फेक्ट ते साथ क्यों अगर आपको हैंगरी के लिए और कोई इंफोर्मेशन चीहें कोई हैल्प चीहें तो वीडियो की स्क्रीन डिस्क्रेप्शन में मेरे वाटसब नंबर है तो आप मुझे कॉंटेक कर सकते हैं थैंक्यू सो मच